नमस्कार। 2024 के चुनाव को लेकर के अब धीरे-धीरे सरगर्मियाँ तेज हो रही हैं। कल की वीडियो में भी आपने इसी चैनल पर देखा और सुना होगा मुझे। आज उसी बातचीत को थोड़ा और विस्तार देंगे, क्योंकि कुछ नए बयान, कुछ नई चीजें, कुछ नए डेवलपमेंट uttar pradesh को लेकर। और जाहिर सी बात है, चाहे विपक्षी दल हो चाहे वो सत्ताधारी दल, दोनों की नजरें uttar pradesh को लेकर के पैनी है। uttar pradesh एक ऐसा क्षेत्र है, सीटों के लिहाज से तो लोग सब बात करते हैं, लेकिन मेरा मानना है कि uttar pradesh की राजनीति को या uttar pradesh की लोकसभा चुनाव में अहमियत को केवल सीटों के मुताबिक नहीं देखना चाहिए। uttar pradesh, खासकर पूरे उत्तर भारत की अगर बात करें तो uttar pradesh और बिहार, ये दो राज्य ऐसे हैं जो नैरेटिव बनाने का काम करते हैं। यानी विमर्श की दिशा क्या होगी, कौन से मुद्दों पर किस तरह से चुनाव लड़ा जाएगा, उसकी अहमियत क्या होगी, इसको लेकर के uttar pradesh खासी चर्चा में है। और आज Akhilesh Yadav, जो uttar pradesh की सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी है, समाजवादी पार्टी, उसके प्रमुख हैं, पूर्व मुख्यमंत्री हैं, बड़ा चेहरा है, Akhilesh Yadav का एक बयान आया है और उन्होंने कहा कि uttar pradesh में जो भी सीटों की पूरी गुणागणित होगी वो सबको उसकी हैसियत के अनुसार, हालाँकि राजनीति में अगर आप मुझसे पूछेंगे, क्योंकि मैं भाषा विज्ञान का विद्यार्थी भी हूं, साहित्य का विद्यार्थी भी हूं, तो इस तरह से पूरा का पूरा विमर्श ये होना चाहिए कि कैसे भाषा की अहमियत ऐसी हो कि ये जो चीजें बना करें कि आपके भाषा से कोई और आहत ना हो, कोई और प्रभावित ना हो। ऐसी बानी बोलिए मन का आपा खोए, औरन को शीतल करे आपो शीतल होए। और दो मध्य प्रदेश के चुनाव आपको याद होंगे, जब लगातार इस तरह की बयानबाजी आ रही थी जिससे तल्खी लगातार बढ़ती दिख रही थी। uttar pradesh के जो प्रमुख कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष हैं, प्रदेश अध्यक्ष, अब लगता है कि उन्हें भी कांग्रेस पार्टी की तरफ से यह निर्देश दिया गया कि आप भी अनर्गल बयानबाजी ना करें। Akhilesh Yadav भी बहुत संयमित बोलने वाले व्यक्ति हैं। आप जैसे कुछ नेताओं को अगर पूरे भारत की राजनीति में गौर से देखेंगे, मिसाल के तौर पर rahul gandhi, rahul gandhi की कोई ऐसे बयान आपको नहीं मिलेंगे जिनमें नफरत भरी हो, हिंसा हो, बहुत जलन, बहुत खराब ढंग से कोई ऐसी चीज कही जिसका कोई बहुत बुरा असर पड़े। उसी श्रेणी में आप Akhilesh Yadav को रखेंगे, तेजस्वी यादव को रखेंगे। आप इन बयानों की फेहरिस्त में आप गौर करेंगे कि उद्धव ठाकरे तक के कोई बयान आपको उस तरह से नहीं मिलेंगे। आप स्टालिन, चूंकि हिंदी अंग्रेजी में वो बात नहीं होती तो कई बार हम भारत के लोग ये समझते हैं कि जो हिंदी और अंग्रेजी बोले वही भारत का है। तो स्टालिन को आप देखेंगे कोई ऐसा विवाद नहीं, स्टालिन मैं कह रहा हूं उनके। इस तरह से जो पूरा का पूरा मामला भाषा को लेकर के है वो बहुत संजीदा है। एक तो ये बात। तो Akhilesh Yadav ने जो हैसियत शब्द का इस्तेमाल किया, असल में उसके राजनीतिक मानी ये है कि जो जितना क्षमता रखता होगा uttar pradesh के सियासत में, उन्हें उसके मुताबिक जगह दी जाएगी। और जाहिर सी बात है ये INDIA गठबंधन की रणनीति है और यही रणनीति होनी भी चाहिए कि जिस राज्य में जो राजनीतिक दल ज्यादा क्षमता रखता है, ताकतवर है, वो राजनीतिक दल वहां नेतृत्वकारी भूमिका में रहे। मिसाल के तौर पर अगर आप बिहार में जाएंगे तो बिहार में Akhilesh Yadav और rahul gandhi सबको वह मानना होगा जो नीतीश कुमार कहेंगे, जो तेजस्वी यादव कहेंगे। इस तरह से ये पूरा मामला बनता दिख रहा है और इसको लेकर के पूरी बातचीत हमारी ऐसी है। बंगाल में जाएंगे तो आप ममता बनर्जी जो कहेंगी, जो, जो उनकी शर्त होगी वो माननी पड़ेगी। दक्षिण भारत में आप जैसे स्टालिन हैं या ये तमाम लोग हैं, इनकी बातों को आपको मानना पड़ेगा और ये आपको बहुत महत्वपूर्ण है कि आप इसे किस रूप में देखते हैं। तो बंगाल में जब INDIA गठबंधन को अपनी रणनीति बनानी होगी तो निश्चित तौर पर उसमें अहम भूमिका ममता बनर्जी की होगी। और और INDIA गठबंधन की अब तक की जो गतिविधि है, हालांकि तीन राज्यों के, पांच राज्यों के चुनाव के बीच वो प्रभावित हुई, लेकिन अगर आप गौर करेंगे तो आप ये देखेंगे कि INDIA गठबंधन शुरू से इस मानसिकता को लेकर के वो सजग रहा है। Akhilesh Yadav ने आज यही बयान दिया और uttar pradesh को लेकर के चर्चा बार-बार होती रहेगी और देखेंगे आप जब चुनाव नजदीक आता जाएगा तो ये चर्चा और गर्माती जाएगी। अब जैसे इसमें एक, एक तड़का लगेगा, uttar pradesh की पूरी राजनीति में एक तड़का लगेगा 22 जनवरी 2024 को। भाई वो कोर एजेंडा है, पिछले 30 साल में भारतीय जनता पार्टी ने जिस एक कोर एजेंडे को लेकर के पूरी राजनीति की है, उसका सबसे बड़ा दिन है उनके लिए। और कितना बहुत प्लान्ड वे में वो करते हैं काम। 24 का चुनाव सामने है। अब कल्पना करिए कि 2014 के चुनाव में ये हो रहा था कि भाई आप 60 साल उन्हें दिए, 60 महीने हमें दीजिए। 2019 के चुनाव में ये हो रहा था कि एक तो पुलवामा उरी सब चलता रहा, दूसरी तरफ ये भी हुआ कि आपने 60 महीने जो दिए उसमें पूरा नहीं पड़ रहा है, बहुत ज़्यादा गड्ढा है, भरना पड़ेगा। 10 साल हो गए। 2024 के चुनाव में ये तर्क इस तरह से तो काम नहीं आएगा। मोदी नहीं तो कौन, इन्होंने जो कहा वो किया, ये इस तरह से तो काम नहीं आएगा। चुनौती बीजेपी के सामने भी है, चुनौती बीजेपी के सामने इंटर इनकम्बेंसी की भी है। 10 साल बहुत होते हैं। जनता में नाराज़गी के तमाम बिंदु दिख रहे हैं, चाहे वो बेरोजगारी का सवाल हो। पिछले दिनों आपने देखा कि संसद में दो नौजवान दर्शक दीर्घा से कूद गए संसद में, और rahul gandhi का आज ही बयान आया है कि बेरोजगारी ये गलत है, ये सुरक्षा में चूक नहीं होनी चाहिए, उन लोगों को अपनी बात रखने का कोई और तरीका भी होना चाहिए। लेकिन इस बात से आप इनकार नहीं कर सकते कि बेरोजगारी इस समय इस देश का एक बड़ा मुद्दा है। तो ज़ाहिर से बात है, अगर कोई सरकार 10 साल रहती है तो 10 साल जो जो सरकार शासन कर रही होती है, जवाब तो उसको देना पड़ेगा, और जवाब बुनियादी मुद्दों पर देना पड़ेगा। वो हो गया शिक्षा का मुद्दा, बेरोजगारी का मुद्दा, महँगाई का मुद्दा, सांप्रदायिकता का मुद्दा, इन सारी चीजों पर जवाब आपका बनता है। और विकास के कौन-कौन से पैमाने आपने साबित किए। इसलिए बीजेपी ने बहुत रणनीतिक तैयारी के तहत 24 के चुनाव के ठीक 2-3 महीने पहले, अब आप जनवरी लास्ट से ये मानिए, और मैं तो एक बात और कह दूँ, 22 जनवरी 2024 की ही तारीख मानिए, उस दिन से पूरे 24 के चुनाव का आगाज हो जाएगा। पूरी तरह से वो चुनावी मोड में पूरा देश चला जाएगा। तो आपके पास समय कितना बचा है? समय बिल्कुल नहीं है। और इसलिए वह वह जो सबसे कोर एजेंडा बीजेपी का है, वह राम मंदिर का उद्घाटन, वह भी uttar pradesh की सियासत में है। वो, वो दायरा uttar pradesh में है, अयोध्या uttar pradesh में है। इसलिए अयोध्या uttar pradesh लगातार सुर्खियों में बना रहेगा और uttar pradesh पर सबकी नजर बनी रहेगी। मैं बार-बार एक बात कहता हूँ कि पूरे देश में गुजरात में बीजेपी बहुत मजबूत है और उसके बाद एक ही प्रदेश है और वह है uttar pradesh. कई बार तो ऐसा लगता है कि गुजरात से ज्यादा मजबूत अब uttar pradesh में होती दिख रही है। और ऐसे वक्त में, हालाँकि ये 22 के चुनाव के आसपास जब आप ये बात कहते तो लोग आप पर हँसते कि नहीं भाई, सबसे ज्यादा भीड़ विपक्षी दलों की रैलियों में हो रही है, सबसे ज्यादा भीड़ इस तरह से हो रही है कि जो, जो रैलियाँ हो रही हैं, जिस तरह से चीजें हो रही हैं, ऐसा लग रहा है कि बीजेपी बुरी तरह चुनाव हारेगी। ये सारी चीजें आपको देखने को मिल रही है। लेकिन अंततः चुनाव में वही सच होता है जो, जो, जो फाइनल हो, जो अंतिम परिणाम हो। इसकी पृष्ठभूमि में uttar pradesh बीजेपी मजबूत होती जा रही है और इसलिए बीजेपी भी अपनी रणनीति बनाएगी। और ये देखना दिलचस्प होगा कि uttar pradesh में भी कितने वहाँ के सांसद, केंद्रीय मंत्रियों को विधायक का टिकट टिकट दे करके कितने के टिकट काटे जाते हैं, कितने के टिकट बांटे जाते हैं और कि, कि, क्या रणनीति बनाकर बीजेपी उतरती है। तो ऐसे में विपक्ष की रणनीति पर तो बात होगी और uttar pradesh के सबसे बड़े विपक्षी दल Akhilesh Yadav, और आप देखेंगे चुनाव के बाद कांग्रेस की तरफ से भी एक किस्म का संयम बरता जा रहा है, विपक्षी दल के बाकी क्षेत्रीय दलों की तरफ से भी एक किस्म का संयम बरता जा रहा है। आप इसमें कोई ऐसा बयान आप नहीं पाएंगे, चाहे वो ममता बनर्जी का, अरविंद केजरीवाल का, Akhilesh Yadav का या नीतीश कुमार का, कोई ऐसा बयान आप इन दिनों सुर्खियों में नहीं पाएंगे जिससे ये लगे कि बहुत नाराजगी है, बहुत भीतर भीतर बहुत बहुत उलझन है। लेकिन uttar pradesh में अगर ये बयान जो Akhilesh Yadav का आया कि भाई हम सबको उसकी हैसियत के मुताबिक सीट देंगे, तो इसका मकसद ये होता है कि रणनीति हमें बनानी होगी। बार बार आप एक बयान चर्चा में चुके आ जाता है तो बाकी बयानों पर उतनी बात नहीं होती, लेकिन तमाम टीवी इंटरव्यू में तमाम जगहों पर Akhilesh Yadav ने यह बात खुल करके बोली है कि INDIA गठबंधन बेहद मजबूत है, INDIA गठबंधन बेहद संयम के साथ लड़ेगा और INDIA गठबंधन इस तरह की रणनीति बनाएगा। जैसे पिछले दिनों Akhilesh Yadav से एक सवाल पूछा गया कि बताइए भाई mayawati और rahul gandhi को लेकर के क्या आपकी राय है, आप क्या चाहते हैं, INDIA गठबंधन में कहाँ शामिल रखेंगे। Akhilesh Yadav ने एक बयान दिया कि mayawati जी जब चौदह में अकेले चुनाव लड़ी तो शून्य थी, उन्नीस में हमारे साथ लड़ी तो हमने दस सांसद जितवाए। rahul gandhi की पार्टी कांग्रेस पार्टी के दो सांसद थे और दोनों हमारे समर्थन से, क्योंकि हमारे कैंडिडेट वहां नहीं थे। अब इन दोनों की जिम्मेदारी है कि समाजवादी पार्टी के साथ दें और ताकि बीजेपी को हराएं। मुझे लग रहा है कि इस बयान को थोड़ा और मॉडिफाइड करके, या रणनीतिक टेबल टॉक जब होती है तो अलग होती है ना, भाषण जब होता है, बयान जब दिए जाते हैं बाहर तो उसकी भाषा अलग होती है। इन सब चीजों को जोड़कर अगर आप देखेंगे तो ये मानेंगे कि Akhilesh Yadav ये कहना चाह रहे हैं कि जो uttar pradesh में सीटों का बंटवारा होगा, क्योंकि अभी बसपा INDIA गठबंधन में शामिल नहीं है, तमाम तरह की कयासबाजियां अभी भी लगाई जा रही हैं कि अंतिम समय चुनाव के जब करीब आएंगे तो कोई अप्रत्याशित अगर घटना देखने को मिल सकती है तो उसके तहत बसपा भी INDIA गठबंधन में शामिल हो सकती है। इसमें कोई आश्चर्य नहीं और राजनीति में ऐसा होता रहा है। लेकिन अगर आज की जो हालात हैं INDIA गठबंधन के, उसके हिसाब से अगर बात करें तो फिलहाल बसपा INDIA गठबंधन का हिस्सा नहीं है और mayawati जी की तरफ से लगातार ये बयान आया है कि वो अकेले लड़ेंगी। तो आज के हिसाब से अगर सीटों का बंटवारा होगा तो भीतर पूरे समीकरण ये बनते दिख रहे हैं। पिछले दिनों अपने कार्यकर्ताओं की बैठक में Akhilesh Yadav ने यह बात कह भी दी कि हम पचास सीटों की तैयारी कर रहे हैं। कुल सीटें हैं uttar pradesh में अस्सी, तो 50 सीटों पर अगर समाजवादी पार्टी तैयारी कर रही है तो उसका जो सबसे प्रमुख सहयोगी दल है uttar pradesh में समाजवादी पार्टी के साथ या दोनों दोनों एक दूसरे के साथ हैं, वो है जयंत चौधरी की आरएलडी, राष्ट्रीय लोक दल। तो राष्ट्रीय लोक दल पिछले दिनों कम सीटों पर लड़ा था। आपको याद होगा कि जब 2019 का चुनाव था तो सपा, बसपा और आरएलडी तीनों का अलायंस था। तब मरहूम अजीत सिंह जी थे और आपने वो तमाम खूबसूरत तस्वीरें देखी होंगी जिसमें एक मंच पर Akhilesh Yadav, mayawati जी और मरहूम अजीत सिंह जी सब साथ में थे, अखिलेश जी। और ये ये जो एक तिकड़ी बनी थी, हालाँकि सियासी गलियारों में चर्चा इस बात की थी कि ये बहुत कमाल करेगी, लेकिन वो कमाल कर नहीं पाई। ऐसे में जितनी सीटें आरएलडी के पास थी पिछले चुनाव में, अब सूत्र ये बताते हैं कि 10 से 15 सीटों तक आरएलडी को दी जा सकती हैं। 10 से 15 सीटों पर कांग्रेस भी लड़ सकती है और कुछ और दल हैं, जैसे महान दल है, जैसे अनुप्रिया पटेल का एक दल है ना, अपना दल, दूसरा हिस्सा उसका पल्लवी पटेल वाला है, अपना दल कमेरावादी, तो उसे भी कुछ सीटें, एक दो सीटें आप उधर भी देंगे और देना चाहिए। मुझे लग रहा है कि हर तरफ से अगर दो दो चार चार सीटें कम करेंगे, जैसे मान लीजिए एक एक चर्चा uttar pradesh में ये चल रही है कि जयंत चौधरी का जो 10 से 15 सीटों का पूरा दावा बन रहा है, उसमें से एक से दो सीटें वो चंद्रशेखर आजाद को भी शामिल करने के लिए एडजस्ट कर सकते हैं, क्योंकि चंद्रशेखर आजाद से जयंत चौधरी की अच्छी गणित बैठी हुई है। चंद्रशेखर आजाद को शामिल करना मुझे लग रहा है कि INDIA गठबंधन के लिए एक बहुत जरूरी पहलू भी होगा और करना भी चाहिए, ये एक जरूरी हिस्सा है। ऐसे में जब आप ये बात करेंगे कि भाई उस पूरे आ, मामले के साथ, उस पूरे विमर्श के साथ जब हम इसकी बात करेंगे कि कांग्रेस को कितनी सीटें जाएँगी, इसको इलोबरेट किया Akhilesh Yadav ने, इस पूरी बातचीत को इलोबरेट किया कि अगर आप अलायंस कर रहे हैं तो अलायंस करते समय इस बात का ध्यान रखेंगे कि मान लीजिए दो से तीन सीटें रायबरेली, अमेठी और आसपास की हैं जहाँ कांग्रेस जीतती रही है और जीतेगी। ऐसे में आ, कुछ और सीटें जहाँ कांग्रेस मजबूत हो, आरएलडी मजबूत हो या बाकी सहयोगी दल मजबूत होंगे, उन सीटों पर उन सहयोगी दलों को भी वहाँ पर उतारा जा सकता है, इसको लेकर के भी बातचीत हो सकती है। तो ये ये कुछ चीजें और तालमेल बनाती हुई दिख रही हैं। इसके साथ साथ INDIA गठबंधन में जो पूरी की पूरी कवायद है, वो कवायद इस बात की है कि जितनी भी सीटें बीजेपी uttar pradesh में हारेगी, जितनी सीटें बीजेपी की कम होंगी, उतना ही दिल्ली में उनका दोबारा सत्ता में आना मुश्किल होता चला जाएगा। ये बात कांग्रेस भी समझ रही, ये बात समाजवादी पार्टी भी समझ रही, ये बात आरएलडी भी समझ रही। अच्छा, बाकी क्षेत्रीय दल तो इस बात को भी समझ रहे हैं। कांग्रेस अब कहना शुरू कर रही है कि भाई यह तो जब तक ईवीएम रहेगी तब तक तो बड़ा मुश्किल होता जा रहा है। कुछ टिप्पणियां आई हैं और मुझे याद है वो बयान, और आप लोगों को भी चूंकि इस इन चीजों की गंभीरता भी समझनी चाहिए। आ, मुझे लग रहा है कि वो बयान शायद तेलंगाना नहीं, पिछली बार जब कर्नाटक और हिमाचल जीते थे उसके पहले के चुनाव में भी rahul gandhi से पूछा गया कि अब तो आप चुनाव जीत गए, तब आप ईवीएम पर क्या बोलेंगे? तो rahul gandhi ने बहुत स्पष्ट तरीके से कहा कि हम चुनाव जीतें चाहे हारें, हम ये चाहेंगे कि चुनाव बैलेट पेपर से हो। तमाम लोग ये बात कह रहे हैं और ईवीएम संदेह के घेरे में तो है, लेकिन अब चूंकि इतना वक्त कम बचा है और इस तरह की चीजें बढ़ती चली जा रही हैं, तो मुझे कम उम्मीद है कि ये लोग ईवीएम जैसे कुछ, कुछ कोई किसी मुद्दे को उठा भी पाएंगे। ऐसे में जब आप पूरे बातचीत को यहाँ रखना चाहते हैं कि भाई आपकी रणनीति क्या बनेगी, तो वो रणनीति इसी की बनेगी कि आप क्षेत्रीय दलों को ये बात पता है कि जब पार्टियां तोड़ ली जा रही हैं, जब चुनी हुई सरकार गिरा दी जा रही है, ये बात कांग्रेस को भी पता है। जब ये तमाम लोगों को अपना दायरा, अपना चीजें पता है और इन्होंने ये भरोसा दिलाया है कि हम संविधान को बचाने के लिए, Akhilesh Yadav ने ये बातचीत में ये भी बात बोली ना कि भाई ये चुनाव कोई सामान्य चुनाव सामान्य परिस्थितियों में नहीं होने वाले, सामान्य चुनाव नहीं होने वाले और इनको जीतने के लिए बीजेपी कोई सामान्य रणनीति बनाने वाले नहीं। तो uttar pradesh को लेकर के लगातार एक तरफ बीजेपी कर रही है, अयोध्या के बाद मथुरा काशी, उसके तमाम चीजों को करने लगी, दूसरी तरफ वो तमाम जातियों की गोलबंदी करने लगी है, उनके रैलियां करने लगी, उनके लोगों को आगे बढ़ाने लगी, तीसरी तरफ वो अपने बूथ पन्ना, बूथ और पन्ना के लोगों को और मजबूत करने लगी। बड़े मुद्दे जो बाहर से उनको देखने में लगते हैं कि इनसे वोट पड़ेगा, कश्मीर, देश का डंका बज रहा है पूरी दुनिया में, ये सब तो चल ही रहा है। इससे तो गांव में भी आप लोगों से बात करिए तो कहेंगे मोदी से बेहतर कौन। ये माइंड गेम भी बीजेपी लगातार चलती जा रही है। ऐसे में INDIA गठबंधन के सामने सबसे बड़ी चुनौती uttar pradesh को लेकर के है और मुझे लगता है कि तत्काल इस पर बैठक हो जानी चाहिए, क्योंकि INDIA गठबंधन की पिछली बातचीत में यह तय हुआ था कि आप बहुत जल्दी क्षेत्रीय दलों के साथ अलग-अलग बैठकें करेंगे, जहां जो दल क्षेत्रीय दल मजबूत है उनके साथ बैठेंगे। अंतिम निर्णय इसका मतलब तब होगा जब लखनऊ में एक गोल मेज पर, लखनऊ में एक गोल मेज पर Akhilesh Yadav बैठे, कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष बैठे, जयंत चौधरी बैठे, पल्लवी पटेल बैठे, केशव देव मौर्य बैठे, तमाम लोग एक गोल मेज पर बैठे। अगर गुंजाइश बने तो उसमें एक चेयर हमेशा खाली रखी जाए और वो होगी बहुजन समाज पार्टी के मुखिया mayawati जी की। और मैं मैं मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लगता है, क्योंकि मे बी आई रॉन्ग, मगर मुझे लगता है कि एक चेयर ज़रूर खाली होनी चाहिए और वो प्रमुख चेयर होनी चाहिए। जहाँ अगर Akhilesh Yadav की चेयर है तो उसके उसके बगल में rahul gandhi की चेयर हो तो उन दोनों के बीच में एक चेयर होनी चाहिए और वो होगी mayawati जी की। तो उसके बाद अंतिम निर्णय होना चाहिए कि क्या होगा, लेकिन Akhilesh Yadav के बयान का अगर विश्लेषण करें तो ये संकेत करता है कि uttar pradesh में ड्राइविंग सीट पर Akhilesh Yadav खुद रहना चाहेंगे और जो कि तार्किक भी लगता है। लेकिन इन सब की अंतिम परिणति इस बात के मूल्यांकन में होगी कि आप बाकी दलों के साथ कितनी व्यवहारिक रणनीति बनाते हैं कि उन सीटों को उनको दें जो चुनाव जीत सके, क्योंकि दूसरी तरफ आपकी लड़ाई भारतीय जनता पार्टी से है जो चुनाव लड़ने और जीतने में और येन केन प्रकारेण जीतने में महारत हासिल करती जा रही है। देखना दिलचस्प होगा कि कितनी दूरदर्शिता से ये लोग बैठ करके तालमेल बनाते हैं, क्योंकि अब शायद चूक का, गलतियों का समय भी नहीं बचा है। आपका क्या मानना है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। देखते रहिए 4PM, किसी और विषय और किसी और विश्लेषण के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।